अरे कोई का नहीं होगा यार। अरे तो आगे कौन सी देखिएगा?
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। नई सरकार के गठन के बाद अब bihar वासियों को एक बड़ी सौगात मिली है। दरअसल आज Patna digha elevated road का उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तरफ से किया गया। तस्वीरें सीधे हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए किस तरीके से उद्घाटन नीतीश कुमार के कर कमलों के द्वारा किया जा रहा है। और इसके साथ इसी दौरान नीतीश कुमार ने कहा है कि bihar वासियों को ये सबसे बड़ी सौगात bihar सरकार के गठित होने के बाद मिली है। आगे भी एक के बाद एक उपहार मिलने बाकी हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को यानी कि आज bihar के सबसे लंबे aiims digha एलिवेटेड पथ का उद्घाटन किया। इसके साथ ही इस पथ पर वाहनों का आवागमन शुरू हो जाएगा। इस पुल पर सफर करने में महज आठ मिनट का समय लगेगा और बारह दशमलव पाँच किलोमीटर का सफर खत्म हो जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि इस पुल के उद्घाटन से राजधानी वासियों का चीर प्रतीक्षित सपना पूरा हो गया। ये राज्य की जनता के लिए नई सरकार का पहला उपहार है। इसके शुरू होने से जेपी सेतु के तरफ जाने वाले वाहनों को उत्तर bihar जाने में सहूलियत होगी। वहीं उत्तर bihar से Patna, बिहटा, एम्स और अरवल, औरंगाबाद जाने के लिए आसानी हो जाएगी। इससे Patna सहित उत्तर bihar की यात्रा सुगम होगी। उत्तर bihar के लोगों को दक्षिण bihar और एम्स पहुंचने में ज्यादा लंबी दूरी तय नहीं करनी होगी। वहीं bihar राज्य पथ विकास निगम के एमडी संजय अग्रवाल ने बताया है कि bihar का सबसे लंबा एलिवेटेड पथ होगा। ये bihar का सबसे बड़ा एलिवेटेड कॉरिडोर है। बेली रोड नहर फ्लाईओवर के ऊपर से ये पुल गुजरा है। बारह किलोमीटर लंबे पुल पर कोई भी यू टर्न नहीं है। इस पुल से हाजीपुर, छपरा, बख्तियारपुर आना जाना आसान होगा। साथ ही Patna के, Patna से यूपी के गाजीपुर तक जाना भी आसान होगा। गांधी सेतु पर बड़ी गाड़ियों का दबाव अब कम हो जाएगा। जानकारी के अनुसार एक हजार दो सौ नवासी करोड़ और पच्चीस लाख की लागत से इस पुल का निर्माण किया गया है। वहीं Patna दिल्ली रेल लाइन के ऊपर एक सौ छह मीटर लंबा रेलवे ओवरब्रिज इंजीनियरिंग का अनूठा नमूना है। नेहरू पथ पर पूर्व से निर्मित आरओबी के कारण एलिवेटेड पथ की ऊंचाई जो है वो लगभग पच्चीस मीटर है, जिसका निर्माण अपने आप में काफी चुनौतीपूर्ण है। उसे भी सफलतापूर्वक पूर्ण किया गया है। तो bihar वासियों को जाम से छुटकारा मिलेगा और सबसे बड़ी बात कि कई जिले डायरेक्टली इस एलिवेटेड रोड से जुड़ेंगे, जिसका सीधा फायदा होगा कि आपको लंबी दूरी कम समय में आप तय कर पाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4Nation। नमस्कार।